अलो फ्रेंट्स मेरा नाम दुर्गेश है और मैं आपके लिए लाया हूँ प्राइथन का एक प्रोजेक्ट जिसमें हम लोग बनाने वाले हैं एक चैट बोट जी हाँ हम लोग के ML बेस्ट मसीर लर्निंग बेस्ट चैट बोट बनाने वाले हैं और यह होगा desktop application जिसको मैं बनाऊंगा with the help of tk enter और मैं कुछ libraries उस करूँगा तो मैं course के दोरान बताऊंगा आपको लाइबरी कहां से डाउनलोड करनी है कैसे डाउनलोड करनी है computer को ले करके बैट जाएए और आप निशिंत रही आपको सारी चीजें step by step simple manner मैं समझा दूँगा और आपका ready हो जाएगा chatbot तो एक बार मैं आपको demo दिखा देता हूँ कि हम लोग बनाने के वाले हैं के बाद हमारा यह program है यह जो window बनाई है मैंने tk enter के help से बनाई है और यहां पर मैंने एक label यूज किया अब भी कोई label यूज कर सकते हो यहां पर मैंने list box यूज किया है जहां पर हम messages दिखाएंगे और यहां पर एक entry है text field है जहां पर हम लोग type कर पाएंगे messages तो मैं यहां पर लिखता हूँ high और click करता हूँ तो यहां पर दिखिए मैंने लिखा है high what ने लिखा hello फिर मैं इससे और कुछ भी और कुछ भी commands देता हूँ देखते हैं क्या work करता है तो मैंने इस बार लिखा है what is your name और मैं click करूँगा तो यहां पर यह कहेगा my name is siwangi इससे और भी कुछ पूछते हैं तो यहां मैंने पूछा इससे in which city you live तो यह कह रहा है I live in Lucknow उसके बाद और भी कुछ इससे पूछते हैं तो मैंने लिखा which languages do you know तो यहां पर कह रहा I am great जरा मैं question बदलता हूँ in which language you speak और मैं ask from board करता हूँ तो यह answer देगा मुझे mostly I speak in English तो यहां पर ऐसे basically मैंने क्या किया है कुछ data set कुछ अपना chat का set बनाके इसको दे दिया है और यह क्या कर रहा है उसी data set से यह prediction कर रहा है और यह अपने हिसाब से prediction करेगा है क्योंकि मैंने particularly यह नहीं बताया है कि आपको किस question का answer क्या देना है तो friends चले start करते हो यह chat board हम लोग बना दें और यह आपके लिए एक अच्छा project हो सकता है अगर आप college जमा करना चाहर हो या फिर अगर आप real time में भी chat board बनाना चाहते हो जो आपके कोई भी काम को कर सके तो आप इस तरीकों को यूज़ कर सकते हो फिर आप मैं तो सिखाऊंगो यहाँ पर टीके इंटर की help से desktop लेवल application में आना बट आप लोग इसको web में इंटीग्रेट कर सकते हो जैंगो या फिर फ्लास की help से तो चले फिर स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस लाल बटन पे क्लिक कर देंगे जिससे कि हमारी latest videos आपको मिलती रहेंगी चले फिर स्टार्ट करते हैं त और हम क्या करेंगे create पे क्लिक कर देंगे और यहां पर हम new window पे क्लिक कर लें तो इससे होगा क्या पाई चाम आपके लिए नया प्रोजेक्ट बना के देगा जिसमें हम लोग वर्क कर पाएंगे और इसको बंद कर देता हूं यहां पर यह थोड़ा सा time लेगा depending upon your processor अगर आ environment को बनाने के लिए और आपका interpreter setup करने के लिए थोड़ा सा time लेगा तो हमारा यहां पर प्रोजेक्ट ready है अब हम लोग क्या करते हैं यहां पर हम एक file बना लेते हैं तो हम लोग अपने प्रोजेक्ट पर राइट क्लिक करेंगे और यहां पर हम फाइल बनाएंगे और हम लो हम लोग टेस्ट कर लेंगे कि हमारी यह file execute हो रही है कि नहीं हो रही है तो हम लोग यहां पर टाइप करते हैं प्रेंट और यहां पर लिखते हैं टेस्टिंग और हम लोग फोड़ा सा फॉंट इसका बढ़ा देंगे जिससे कि सबको visible visible उपाय तो हम open करेंगे file पे और चले लोग करते हैं इस file को run करते हैं तो तो हम राइट क्लिक करेंगे और यहां पर run पे क्लिक करेंगे तो यहां पर पाइचाम इस file को run कर देगा और यहां पर output आ जागा तो चलिए हम लोग यहां पर एक library उसकरने वाले हैं जिसका नाम है Chatterbot तो मैं आपको दिखा देता हूं यहाली लाइबरी हम लोग उसकरने वाले Chatterbot हम लोग थोड़ा सा quick introduction इस library के बारे में देखेंगे कि इसको कैसे use करना है कैसे install करना है और इसका कैसे use करेंगे हम लोग अपर यह सारी शीचे हम लोग देखेंगे लेकिन अगर आप इसको सर्च करना चाहरे हो तो आप क्या कर जो आप उपर ही देख सकते हो Chatterbot के नीचे लिखा हुआ है सब टाइटल में machine learning conversational dialogue engine इसका मतलब जो इसकी implementation library की की गई है वो machine learning पे की गई है हम लोग क्या करेंगे इसको conversation कुछ देंगे तो बट वो सिर्फ इस bot को learn कराने के लिए conversation होंगे और जब आप उससे कुछ पूछे working machine learning पे ही हो सारी working machine learning पे ही depend करती है क्योंकि हम इसको direct नहीं बताएंगे कि आपका question यह आपका answer यह आपका question यह आपका question यह आपका answer हम इसको बहुत सारा data set दे देंगे और यह क्या करेगा हमारे question का appropriate answer निकाल के खुद से हमें देगा ठीक है तो चले यहां पर हमें एक option मिल implementation में जा सकते हूँ training हो गया रहा कैसे करते जांप लोगा रहा बट मैं यहां पर क्विक स्टार्ट गाइड पर गया हमें सबसे पहले एक module इंस्टाल करना पड़ेगा चैटर बाट का मड्यूल चेटर बोट बाट की ली तो हम लोग क्या करेंगे चलिप चिलेंगे और यह module से हम लोग libraries को अपने project में download कर सकते हैं लगा सकते हैं तो यहां पर देखें पिप का version 10.0 है that means हमारे project में पिप चल रहा है हम clear कर देंगे और यहां लिखेंगे पिप install chatterbot जो वहां पर command लिखा था friend वहीं हम लोगों यहां पर लिख दिया जिससे होगा कि हमको लाइबरी मिल जाएगी और हम लोग अपने project में लाइबरी को लेंगे और class का नाम लिखेंगे और यह चैट बॉर्ट का नाम पास कर देंगे यह object बनाने के लिए आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा चैटर बॉर्ट मॉडूल से चैट बॉर्ट वाली class तो हम लोग फ्रॉम चैटर बॉर्ट इंपोर्ट चैट बॉर्ट क्लास कर लेंगे उसके बाद हम object बनाएंगे हमारा ready है चैट बॉर्ट अब यह जो बॉर्ट है उसको हमें conversation देके learning कुछ करानी पड़ेगी और हम लोग को help बेना पड़ेगा यहाँ पे list trainer की तो यहाँ पर करेंगे चैटर बॉर्ट में लिश्ट रेन कर घ् SP, लेकिन जब आप रियल टेम पर यह चीश इंप्लिमेंट करोगोगे तो आपको बहुत जादा टाइम लगएगा a conversation को बिल्ड करने में क्योंकि आपको अपने अपने चैट बाट को लन कराना कराना ही कराने के लिए आपको बहुत सारा डेटा इसे देना होगा वह मैं सारी conversation को देनी हो अवसी thing से चीजों को प्रेडिक्ट करेंगे की लнос का की चीजों को चीज करेंगे तो चैट बॉर्ट का reference है यह चैट बॉर्ट को train कर देगा और हम trainer के पास एक method train यह call करेंगे और अपनी conversation देदेंगे तो यह trainer क्या करेगा हमारे चैट बॉर्ट का जो reference इसके पास है यह उसको train कर देगा with these conversation उसके बाद simple है अब आप क्या करोगे chatbots से कुछ भी query कर रही होगी तो chatbot.get response call करोगे और अपनी query देदोगे that's it जैसे आप chatbot.get response call करेगे अपनी query देदोगे यह क्या करेगा आपको response देगा और आपको print कर देना है तो friends आपको इतना ही करना चैट बनाने के लिए महनत आपको कहा करनी इस conversation पर आपको conversation बहुत जादा इकठा करना है set बनाना है आपको database में रखना और वो database का reference आपको इस list trainer को दे देना है यह train कर देगा तो अभी मैं यहाँ चोड़ा सा ले लूँगा अधर्वाइज आप SQLite database उसकर सकते हो बहुत बड़े-बड़े databases उसकर सकते हो चीजों को learn कराने के लिए तो चले हम लोग स्टार्ट करते हो और import करते हैं सबसे पहला step chatterbot से chatbot और बनाते हैं chatbot तो हम लोग आएंगे यहाँ पर और हम लोग अपने project में आएंगे और project में हम सबसे पहले अभी तो हमारी library डाउनलोड ही हो रही है तो हम लोग थोड़ा सा वेट करेंगे जब तक library complete नहीं हो जाती है तो हम लोग import करते हैं सबसे पहले तो हम लोग लिखेंगे gäbe from है और हम लोग किया कोश्च करेंगे टाइप करने की चैडल спорт छैटर बोट है चैटर वोट इंपोर्ट है ओचैट बोट है चैट बचैट बॉट है है पर हम लोग क्या करेंगे फριंट लग्राइज बनाने कोशिस करेंगे चैट बॉर का तो हम दो यहां बट भाल आ करेंगे चैटर बार डॉर्ट कृणर से से watched list trainer तो लिख देते हैं फ्रॉम जैड़ाए लिट्र से लेके आता हूँ मेरे पास लड़ी बना बनाया या बना लेते एक लिस्ट है कनवर्शिशन थाम देंगे कॉन वो स्कूल Howie लिस्ट अब लिस्ट में हमें अपनी कनवर्शेशन देंगी है न दे धि exposure है घ्र हम देंग नहीं हिरद भार मेसी थ्याएशिवान एक इसे एक श्व्यान एक काफी है त्रेस्टिंग करने के अगर आप कोई भी रियल टाइम से प्रोजेक्ट रियल डिया तो है युज करना चाहिए अनके वेब प्रोजेक्ट मैं या फिर अपने आप स्टोर करोगे या फिर या फिर यूज कर सकते हो और रेखाएं करते हैं तो एक वेरेवन लिखते हैं trainer is equal to only less trainer और यहां पर हम पास कर देंगे अपना बॉर्ट का reference उसके बाद हम दो फंक्शन कॉल कर देंगे मैं लिक देता हूं वेंग्टू फ्रेंग नौ रेनिंग दब बॉर्ट विद विद्ध विद्ध रेल्प आफ ट्रेनर्स ठीक है तो हमें ट्रेनर पर एक फंक्शन कॉल करना है और हमें यहां पर देना है अपना कणो conversation अपने अब क्या होगा कि यह बोट यह जो ट्रेनर है वो आपकी पॉट को क्योंकि इस ट्रेनर के पास अपने आपके बॉर्ट का reference है तो जिब ट्रेनर को हम conversation देंगे तो ही क्या करेगा इन सारी conversation को पोट को लर्न करा देगा और लन करा देगा वाट से हम लोग को response पूछ सकते response देने के लिए हम function कॉल करेंगे function कॉल करेंगे बाट.get response और हम यहां पास करते हैं what is your name और यह मुझे आंसर देदेगा तो हम आंसर के एक वेरीबल में store कर लेंगे और इसको print करेंगे प्रिंट करके देखते हैं आंसर क्या देता है उसके बाद हम थोड़ा सा इसको इंप्रूब करेंगे इस प्रोग्राम को रं करने के लिए राइट क्लिक करें और रहन पे यहां पे क्लिक कर जिए यह थोड़ा सा टाइम लेगा learn लान कराने में आप देख सकते हैं यहां पर ईस्ट आपको पदा चलते रहेगा यहां कुछ चैटर बॉर्ट कॉर्पस करके मॉडियूल इसको भी हमारे इस वाले प्रोजेक्ट में लगा देगा जिससे कि हम लोग ही जो डेपेंडेंसी चैटर बॉर्ट की वह भी सैटिस्वाइड हो जाएगा तो यहां पर देख सकते हैं हमारा यह भी इंस्टॉल हो गया अब हम लोग वगरा कराएगे तब भी percentage वगरा यहां पर दिखाएगा तो जो हमने conversation दिए वो बॉर्ट को learn कराएगा अगर आपके conversion बहुत जाद दिए यहां पर लिस्ट ट्रेनर क्या कर रहा है यह 9% है तो यहां पर अगर आपकी conversion बहुत जादा है तो फिर क्या होगा कि थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको learn कराने में तो यहां पर देखिए इसने आंसर दिया my name is bot I am created by इसने जो मैंने query यहां पर fire की थी what is your name इसने इसकी इसका answer हमें answer में दिया तो हम लोग इसको comment कर देते हैं और हम लोग थोड़ा सा कुछ ऐसा करेंगे कि बार बार हम पूछ सकें से तो हम यहां एक लगाएंगे while और इसको true कर देंगे infinite और हम लोग user से एक message लेंगे question या query और हम input function call करेंगे एंटर या ऐसे लिए बस function छोड़ दिए और यहां पर हम लोग क्या करेंगे चेक कर लेंगे अगर query is double equal to exit तो हम क्या करेंगे इस लूप को break कर देंगे otherwise अगर break नहीं हुआ तो हम लोग क्या करेंगे कि हम answer निकालेंगे और answer कहां से आएगा हम बॉट से पूछेंगे get response और अपनी query यहां pass कर देंगे और हम print कर देंगे सबसे पहले मैं लिखूंगा बॉट और हम लोग का जो response आया answer में वो कर दूँगा और उससे पहले मैं आप एक message दोंगा message में लिखूंगा टॉक टूक टूक टू बॉट चिकर अब लोग अपने प्रोग्राम को फिर सरन करते हैं तो यहां पर देखे हमारा पहले ट्रेनर वगयरा सब्सक्रेंड हो उसके बाद हम लोग का output है टॉक टू बॉट और हम लोग यहां पर देखे अब message स्टार्ट करते हैं तो मैं लिखूंगा हाई तो बॉट ने पूछा वाट इस नेम तो मैं लिखता हूं माइन नेम इस दुर्गेश को लिस्ट ओफ वाट इस यूर नेम यूर नेम एंटर करते हैं तो देखे बॉट माइन इम इस बॉट आई आम क्रेटेट बाइड दुर्गेश और फिर से मैं कुछ कुछिन पूछता हूं मैं लिखता हूं पर इन विच सिटी इन विच सिटी यू यह इन विच सिटी यू लिव और हम एंटर करेंगे तो यहां पर बॉलेगा आयम आई लिब लखना हूं इन विच या विच लैंगवजज दू यू नूओ फॉट लैंगवेज इस वॉट लैंगवेज दू नो और एंटर करेंगे तो यह बोलर थैंक यू क्यूब हम पूछन का आंसर मोस्ट प्रबली यह हो सकता है ठीक है और हम कुशन पूछने कुश्च करते हैं तो हम यहां पर हाव पूछते हैं हाव आर यू तो पताएगा आपको लग रहा है यह वसी से कुछ आपका अंसर दे रहा है वहां से सर्फ यह उसने जो चीजों को यार्थ कि यह वहीं से आपको यह आंसर दे रहा है ठीक है जैसे जैसे हम लोगोंने यहां बहुत सारे हम लोग यहां बहुत सारे जब कनवर्शन दे देंगे तो आपका बहुत एकदम ट्रेंड हो जाएगा और आपके करेक्ट होने के आंसर की पॉसिबलिटी जो भी बहुत जाद़ इंग्रीज हो जाएगी प्रेंड तो यहां पर हम लोगों एक निस प्रोड्राम बना लिया आया है अब लोग इस पर इसको कॉनवर्ट करना यह जीवाइबेस परग्राम में तो हम लोग चले स्टार्ट करते हो और एंटर करने में जिवाइमें तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम लोग करते हैं